हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Engineering Nation में। तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आर्किटेक्चर क्या होता है .net Application का, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो देखिए, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है एक c sharp application को अगर आप ओवरव्यू के हिसाब से देखेंगे, लाइक ओवरऑल देखेंगे, तो उसमें बहुत सारे क्लासेस होते हैं, ठीक है। तो क्लासेस क्या होते हैं एक्चुअली? क्लासेस होते हैं कंटेनर्स। क्या कंटेन करते हैं? डेटा और मेथड्स कंटेन करते हैं, ठीक है। आ, नहीं समझा? चलो इसको एग्जांपल के इसमें देखते हैं। तो देखो, जैसे कि ये हमारा हो गया क्लास, इसमें है data methods, but real world अगर हम एग्जांपल लेते हैं तो एक कार समझ लो हमारा हो गया क्लास, ठीक है। अब उस कार में डेटा क्या क्या हो सकता है? उसका मेक, उसका मॉडल, उसका कलर, ठीक है। ये हमारा हो गया डेटा, हमको डेटा मिल रहा है कार का। और मेथड्स मतलब कोई भी फंक्शन। क्या है फंक्शन कार की? कार क्या क्या कर सकती है? कार स्टार्ट हो सकती है, कार आगे बढ़ सकती है, मतलब कार can be move. सो ये दो हो गए उसके फंक्शंस या मेथड्स, और ये हो गया उसका डेटा। तो देखते हैं नेम स्पेस क्या होता है। चलो अब देखते हैं name space. Name space is also a container. तो हमारे एप्लीकेशन में बहुत सारे क्लासेस अगर कभी हो गए, ठीक है, तो उनको इकट्ठा रखने के लिए हमें कुछ तो चाहिए, क्योंकि सब क्लास इधर उधर भागेंगे, हमको कुछ पता नहीं चलेगा भाई कौन सा क्लास कहाँ का है। तो उसके लिए हम लोग नेम स्पेस डिफाइन करते हैं और नेम स्पेस पे हमारे सारे क्लासेस होते हैं। अब बात आती है कि असेंबली क्या होती है। तो अब हमारा क्लासेस बढ़ गए तो हमने उसको डाल दिया नेम स्पेस के अंदर। अब नेम स्पेस बढ़ गया तो क्या करेंगे, ठीक है, तो उसके लिए और एक कंटेनर है जिसको कि हम बोलते हैं असेंबली। तो इसको हम डीएलएल और ईएक्सी भी बोलते हैं। तो डीएलएल का फुल फॉर्म होता है डायनेमिकली लिंक्ड लाइब्रेरी। तो इस डीएलएल फाइल्स के अंदर अब बहुत सारे नेम स्पेस होते हैं और नेम स्पेस के अंदर बहुत सारे क्लासेस होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से एक एप्लीकेशन बनता है। तो अब इस ओवरऑल डायग्राम में आपको दिखेगा कि ये एक हो गया हमारा एप्लीकेशन। एप्लीकेशन के अंदर अब हमने असेंबली या डीएलएल को सजा के रखा है। तो इस तरीके से हमारा एप्लीकेशन बनता है। अब एप्लीकेशंस के अंदर हो गए हमारे नेम स्पेसेस, नेम स्पेसेस के अंदर हो गए हमारे क्लासेस, क्लासेस के अंदर हो गए हमारे डेटा और मेथड्स, ठीक है। तो ये होता है ओवरऑल स्ट्रक्चर और आर्किटेक्चर की एप्लीकेशन कैसे काम करता है और कैसे बनता है। चलिए हम लोग क्यों ना इसको एक एग्जांपल के तौर पे देखें, रियल वर्ल्ड में कोई एप्लीकेशन खोलते हैं और देखते हैं कि क्या सच में ऐसा कुछ होता है। तो जैसे कि let me open my computer, यहाँ पे सी ड्राइव में चलते हैं, ठीक है, सी ड्राइव में चलते हैं, जो ये प्रोग्राम फाइल्स है यहाँ पे हमारे होते हैं फाइल्स। तो चलो अपन देखते हैं कोई एप्लीकेशन, इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन करते हैं और यहाँ पे देखते हैं। तो देखो आपको ये दिख रहा होगा डी एल एल, ठीक है। अब ये डी एल एल का मतलब क्या होगा, देखो ये तो हो गया हमारा एप्लीकेशन। अब एप्लीकेशन के अंदर हम लोग गए तो यहाँ पे हमको मिला डी एल एल। अब डी एल एल के अंदर होगा हमारे असेंबलीज और क्लासेस। तो ये है हमारा लाइव एग्जाम्पल। सो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको अच्छा लगा ये वीडियो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और Engineering Nation चैनल को Subscribe कीजिए ताकि आपको और भी अपडेट्स और, और भी इन्फॉर्मेशन आगे मिलती रहे। Thank you.